नमस्कार, देवभूमि की खबरों के संगम अपना उत्तराखंड में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। खबरों की शुरुआत करेंगे गदरपुर विधानसभा में आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार जनरल सिंह काली ने अपने पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ हर बूथ में अपने परचम लहराने के लिए एक बैठक की। इस दौरान जनरल सिंह काली ने क्या कुछ कहा, आपको सुनवाते हैं।
कहने को तो कोई भी कुछ भी कह सकता है, लेकिन आप खुद सर्वे कर रहे हैं, सर्वे कीजिए और आप इस चीज़ को भी देख ही सकते हैं कि पंजाबी समाज में एक मेरी ही टिकट हुई है। अगर वास्तव में और किसी की टिकट हुई होती तो लगता कहीं ना कहीं टक्कर हो सकती है, त्रिकोणीय मुकाबला हो सकता है। ऐसा तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। यहाँ लगभग पचास हज़ार पंजाबी समाज के लोग हैं और भी सारे समाज के लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं और मैं पंजाबी कैंडिडेट अकेला हूँ और मुझे तो लग ही नहीं रहा किसी से टक्कर है।
सितारगंज से पहले लगातार दो बार विधायक रहे नारायण पाल को कांग्रेस की तरफ से टिकट ना दिए जाने पर वो बहुत आहत नजर आ रहे हैं। पिछले 10 सालों से क्षेत्र में जनसमस्याओं को लेकर विपक्षी नेता की भूमिका निभाने वाले पूर्व विधायक नारायण पाल और उनके समर्थक टिकट बंटवारे को लेकर बेहद नाराज दिख रहे हैं। सोमवार को नारायण पाल के आवास पर समर्थकों का जमावड़ा लग गया। उनके समर्थकों में सर्वदलीय लोग मौजूद रहे। यहां हुई सभा में पूर्व विधायक नारायण पाल ने कांग्रेस पर अन्याय करने का आरोप लगाते हुए बीजेपी को भी जमकर धोया। इस दौरान नारायण पाल भावुक हो गए, जिन्हें देखकर समर्थकों का कांग्रेस के प्रति गुस्सा उमड़ पड़ा। समर्थकों ने पाल से निर्दलीय चुनाव लड़ने को लेकर सहमति जताई, लेकिन नारायण पाल ने अभी तक चुनाव को लेकर स्थिति साफ नहीं की है।
ऐसा कोई कार्यक्रम नहीं था कांग्रेस का कि जिनमें हमें, आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि एक तकिया कलाम होता है, एक स्लोगन होता है राजनीतिक, तो जगह जगह लिखा है कि जहाँ जहाँ बुलाया वहीं आया। अब मैं आपसे ही पूछना चाहता हूं कि ये क्या लोगों ने गलत लिखा था? ये गलत लिखा था ये? मैं कहाँ नहीं था। आज इन्होंने मेरा पूरा भविष्य खराब कर दिया। इन्होंने मेरा किस पे इल्जाम दूं मैं? श्री विजय बहुगुणा जी पे इल्जाम दूं या कांग्रेस के नेताओं पे इल्जाम दूं? मैं किस पे इल्जाम दूं? आप पत्रकार लोग हैं, आप बहुत बड़े समीक्षक हैं, आप समीक्षा कर सकते हैं। आज मेरे पास विकल्प क्या बचता है?
झबरेड़ा से बसपा प्रत्याशी आदित्य ब्रजलाल और उनके पिता और पूर्व विधायक हरिदास ने झबरेड़ा की जनता से नामांकन में कोरोना की गाइडलाइन को देखते हुए ज्यादा भीड़ न करने के लिए निवेदन किया है। इस दौरान क्या कुछ कहा उन्होंने, आपको भी सुनवाते हैं।
मैं बहुजन समाज पार्टी के सभी साथियों से और मेरे सभी साथियों से, बुजुर्गों से निवेदन है कि अब की बार कोरोना की गाइडलाइंस के हिसाब से, जो कोरोना की गाइडलाइन है उसके हिसाब से पर्चा भरना है। इसलिए जो है ना ज़्यादा आदमियों की अनुमति चुनाव आयोग के माध्यम से नहीं मिली और सभी दो दो आदमी जाकर, तीन तीन आदमी जाकर पर्चा भरेंगे। और मुझे उम्मीद है कि मेरे जो साथी हैं उनसे सभी से निवेदन है कि इस बार मुझे माफ़ी देते हुए, मुझे माफ़ी माफ़ी चाहता हूं कि मैं उस तरीके से जिस तरीके से 2002 में और 2007 में और 2012 में जिस तरीके से पर्चा भरा था दलबल के साथ, उस तरीके से पर्चा नहीं भरे जाने का। वो पर्चा कोरोना की गाइडलाइन के हिसाब से पर्चा भरे जाएगा। तो हम कोरोना की गाइडलाइन को मानते हुए हम अपने सभी साथियों से, सभी बुजुर्गों से, सभी भाइयों से अपील करता हूँ और सभी बहुजन समाज पार्टी के साथियों से अपील करता हूँ कि अब की बार माफ़ी देते हुए इस बार जो है ना कोरोना गाइडलाइन के हिसाब से पर्चा भरेंगे। उसमें मैं अभी सभी साथियों का सहयोग की उम्मीद मुझे है।
देखिए, कोरोना महामारी के कारण चुनाव आयोग ने जो दिशा निर्देश दिए हैं उसके अकॉर्डिंग दो ही लोगों को साथ ले ले जाकर पर्चा भर सकते हैं। हम भी उसी प्रकार से कल अपने जो प्रस्तावक है उनको साथ ले ले जाकर के पर्चा भरने का काम करेंगे। मैं अपने सभी शुभचिंतकों से, पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं से, अपने बड़े बुजुर्गों से यही कहना चाहता हूँ कि आप सब लोग मुझे आशीर्वाद दे करके मुझे आशीर्वाद दे और इस विधानसभा जिताने का काम करें। मुश्किल तो नहीं है क्योंकि बहुजन समाज पार्टी पहले से ही जनता के बीच में रही है, जनता से जुड़ी रही है, पहले से ही हम सब लोग जनता के बीच में थे, पर परंतु नया एक्सपीरियंस है। हम सब लोग बहुजन समाज पार्टी के सभी कार्यकर्ता डोर टू डोर जाकर जनता को समझाने का प्रयास कर रहे हैं, अपने पार्टी की विचारधारा को जनता तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं और जनता का भी पूर्णतः सर्व समाज का समर्थन बहुजन समाज पार्टी के साथ है और निश्चित तौर पर यह विधानसभा बहुजन समाज पार्टी जीतने का काम करेगी। मेरी अपील यही है कि सब बहुजन समाज पार्टी सर्व समाज की पार्टी है, सब लोगों को साथ लेकर के चलती है। मैं सर्व समाज के सभी साथियों से यही अनुरोध करना चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वोट देकर के बहुजन समाज पार्टी को जिताने का काम करें।
वहीं चमोली में सुबह से ही बारिश के चलते तापमान में भारी गिरावट दर्ज की गई। ठंड से लोगों का हाल बेहाल है। दूसरी ओर औली मार्ग पर बर्फबारी जोशीमठ के पास बर्फबारी होने से यातायात बुरी तरीके से प्रभावित हो गया। कई लोग बर्फ में फंसे हुए हैं। वहीं बर्फबारी होने के कारण सड़क पर फिसलन होने के चलते वाहनों में खासी दिक्कत आ रही है।
हाँ बर्फबारी बहुत हो गई हमारी पहाड़ में और गाय बछड़े का बड़ा नुकसान पहुँचा है और खिलाने के लिए कुछ नहीं है, चारा कुछ नहीं रह गया है और पानी भी जम गया है, पानी पीलन पीने के लिए भी बड़ी दिक्कत आ गई है यहाँ। नल पे पानी जम गया सारा और बड़ी दिक्कत आ गई और गाय बछड़े को भी घास नहीं है, कुछ पत्ती भी नहीं है।
छह दिन से बरखा छह छह दिन में बरखा जन्मो नि गोरे गाछ नि प्राणी बेस बोखाल मो नि मुख्यमंत्री र मुख्य गाछ है नि रो गाछ नि को वो गाछ के हम क्या खावाना।
कोटद्वार नगर निगम से मात्र 10 कदम की दूरी पर स्थित मालवीय उद्यान, जो कि जनसभाओं और अन्य कार्यक्रमों के उद्देश्य से बनाया गया था, वहीं पर नगर में हुई इस मौसम की पहली बरसात ने इस पार्क को झील में तब्दील कर दिया है। तस्वीरें कोटद्वार की है, जहां देख सकते हैं आप, जहां पर जनसभा होनी थी और बाकी तमाम कार्यक्रमों के लिए उद्देश्य से इस भवन को बनाया गया था, वहां अब एक तरीके से जल जमाव की स्थिति बन चुकी है। मौसम की पहली बरसात के बाद ही ये तस्वीरें सामने आई हैं। तस्वीरें कोटद्वार नगर निगम से मात्र 10 कदम की दूरी पर स्थित मालवीय उद्यान की है, जो जनसभाओं और अन्य कार्यक्रमों के उद्देश्य से बनाया गया था, लेकिन पहली बारिश के बाद ही तस्वीरें तो कुछ और ही बयां कर रही है। नैनीताल के अट्ठावन विधानसभा अनुसूचित जाति विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र में रिटर्निंग ऑफिसर कार्यालय में जाकर कुल दो प्रत्याशियों ने नामांकन पत्र खरीदा, जिसमें भुवन चंद्र ने खुद के लिए नामांकन पत्र खरीदा, वहीं दूसरा नामांकन पत्र रवि विष्ट ने खरीदा। संजीव आर्य ने भी नैनीताल प्रतिनिधि के तौर पर नामांकन पत्र खरीदा, जबकि पहले चार प्रत्याशियों और उनके प्रतिनिधियों की तरफ से नामांकन पत्र खरीदा गया। इनमें से किसी के नामांकन पत्र दाखिल नहीं किए गए हैं। अब तक कुल छह नामांकन पत्र खरीदे जा चुके हैं। दर्शकों, उत्तराखंड में 2022 विधानसभा चुनाव में क्या होगा चुनावी मुद्दा? बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्थ्य, विकास, पलायन या फिर हिंदुत्व? और क्या किसानों का मुद्दा चुनावी मुद्दा बन सकता है? इसी को लेकर जनता के बीच पहुंची देहरादून से हमारी संवाददाता निशी भाटिया और लोगों से बातचीत की। इस दौरान लोगों की क्या राय रही, आप भी सुनिए।
नमस्कार, मैं निशा भाटिया और इस वक्त आप देख रहे हैं News World India. आज हम मौजूद हैं उत्तराखंड की राजधानी के मशहूर बाजार पलटन बाजार में, जहां 2022 विधानसभा चुनाव को मद्देनजर रख माहौल गरमाया हुआ है। उत्तराखंड में यहाँ सर्दी जरूर है, लेकिन सियासत में कितनी गर्मा गर्मी मची है ये हम जनता से खुद पता लगाएंगे और किस तरीके का रिपोर्ट कार्ड अब ज- सरकार का बनकर निकलता है वो भी हम आपको दिखाएंगे। और साथ ही साथ जो लगातार मुद्दे उभर उभर कर आ रहे हैं, हिंदुत्व का मुद्दा कहें या किसान आंदोलन से जुड़ा मुद्दा कहें, या फिर हम किसी भी एक ऐसे अहम मुद्दे को, चाहे वो बेरोजगारी की बात की जाए, चाहे रोजगार की बात की जाए, इन्हीं सभी मुद्दों को लेकर आज हम यहाँ जनता से बातचीत करेंगे कि इस 2022 विधानसभा चुनाव में सबसे अहम मुद्दा इस बार क्या होने जा रहा है। हमारे साथ जुड़ चुके हैं, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि इस बार 2022 विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ा मुद्दा क्या होने वाला है?
देखिए, पलायन का विषय बहुत बड़ा है इस उत्तराखंड के लिए, क्योंकि जो हमारी इसकी राज्य की सीमाएं हैं वो नेपाल, चाइना बॉर्डर से मिलती हुई हैं और वहाँ पर कहीं ना कहीं पलायन जो 4000 गांव कुमाऊं और गढ़वाल के बिल्कुल वहाँ पर एक मनुष्यविहीन हो चुके हैं, वहाँ पर उनके घर जो थे वो खंडर हो चुके हैं। और इस तरफ आज तक 2000 से लेकर अब 2022 तक आप देखिएगा किसी भी मुख्यमंत्री ने, प्रदेश मुखिया ने उस तरफ चिंता नहीं की। तो आज ये दुर्भाग्य है इस प्रदेश का कि जिन मान बिंदुओं के लिए इस प्रदेश का निर्माण हुआ था आज वह सब दरकिनार किए गए हैं। लेकिन हमें उम्मीद है कि पुष्कर सिंह धामी के नेतृत्व में अगर ये सरकार बनती है तो कहीं ना कहीं पलायन, बेरोजगारी और जो वहाँ के लोकल युवा हैं उनको वहीं रोजगार मुहैया कराने की जो पहल है उसमें पुष्कर सिंह धामी सफल होंगे। तो हमें भरोसा है, युवा नेतृत्व है तो कहीं ना कहीं वो इस प्रदेश की समस्याओं को गहराई तक जाएंगे और जमीनी स्तर पर काम करेंगे।
आपको क्या लगता है कि इस बार शायद कहीं ना कहीं हिंदुत्व एक मुद्दा बन सकता है?
देखिए, हिंदुत्व मुद्दा है नहीं, इसको मुद्दा बनाया जा रहा है। वास्तव में देखा जाए तो भारत हिंदू राष्ट्र घोषित हो ही जाना चाहिए, क्योंकि हिंदू राष्ट्र में सबको रहने का अधिकार है। यहाँ पर आपके मान बिंदुओं से कोई छेड़छाड़ नहीं करना, आपके हकों पर डाके नहीं डालना। जब आप देखिएगा मुद्दे की बात करें तो आज हिंदुत्व के लिए सब चीखते हैं, पुकारते हैं। जब सैंतालीस में देश का बंटवारा हुआ तो आप मानिए कि पाकिस्तान मुस्लिम देश बनाया गया। क्यों बनाया गया और उसको मांगने वाले कौन लोग थे? उसको मांगने वाले यहीं के रहने वाले मुस्लिम लोग थे। वो कट्टरपंथी थे जो कहते थे हाँ हिंदू मुस्लिम एकता, गंगा जमुनी तहजीब। कहाँ की तहजीब की बात करते हैं आप बताइए? वो तहजीब कहाँ गई थी जब उन्होंने सैंतालीस में बंटवारे में पाकिस्तान मांगा? और आज भी अगर भाजपा सरकार ना हो तो वह फिर एक नए बंटवारे की ओर चल रहे हैं। और जिस प्रकार से जिन्ना की जगह अकबरुद्दीन ओवैसी और ओवैसी ब्रदर्स लगे हुए हैं, और
आप जो बात कर रहे हैं कि अगर भाजपा सरकार ना हो तो शायद कहीं ना कहीं ये भी नए देश की मांग करेंगे, तो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि भाजपा कहीं ना कहीं हिंदुत्व का सपोर्ट कर रही है?
बिल्कुल भाजपा ही करती है, अब ये मानिए क्या। और सारा विपक्ष आज ये पहली इलेक्शन होगा जो राम के ऊपर, शिव के ऊपर और मथुरा में श्री कृष्ण के ऊपर इलेक्शन लड़ा जा रहा है। वरना आज तक तो टोपी पहनकर इफ्तार पार्टियों में शामिल होने वाले नेताओं ने अपने आप को आगे किया है। तो आज पहली बार श्री राम मंदिर के लिए ये वोट मांगे जा रहे हैं और उन पार्टियों के द्वारा मांगे जा रहे हैं जिन्होंने राम के अस्तित्व को भी नकार दिया था।
वो लोग आज राम के नाम पर वोट मांग रहे हैं। तो लोगों को जूते मारने चाहिए, सनातन समाज से जुड़े लोगों को जूते मारने चाहिए उन लोगों के जिन्होंने आज राम के ऊपर वोट मांगने का तय किया, जबकि भाजपा सदैव से हिंदुत्व प्रेमी रही है और आज 500 सालों में जो राम मंदिर का निर्माण हुआ है वह भाजपा के कार्यकाल में ही हुआ है और उसका श्रेय उसको ही जाता है।
तो आपको क्या लगता है इस बार किसकी सरकार बनेगी?
देखिए, हम प्रयास करेंगे कि हिंदुत्व की राजनीति करने वाले लोग प्रखर हिंदुत्व विचारधारा के साथ उभर कर आए और भाजपा ही चरम पर रहे।
तो आपको क्या लगता है कि जो इससे पहले कांग्रेस भी थी अपने कार्यकाल में, तो उन्होंने कहीं ना कहीं हिंदू को सपोर्ट नहीं किया, और क्या था उस टाइम का माहौल?
देखिए देखिए मैं बताता हूँ, कांग्रेस का कार्यकाल कहीं नहीं रहा। उन्होंने आप आज आज uttar pradesh की स्थिति आप देखिए, 25 करोड़ की आबादी वाला uttar pradesh आज सिर्फ वहां 5 करोड़ मुस्लिम समुदाय के लोग निर्णायक भूमिका में दिखा रही है। आप मीडिया की बात करें तो आप मीडिया का जो चैप्टर दिखा रहे हो उसमें अलग अलग हिंदू को बांट दिया जा रहा है और आप ये नहीं देख रहे जिहाद के नाम पर, इस घिनौनी मानसिकता के नाम पर ऐसे ऐसे लोग उग, उग गए हैं जो मस्जिदों से फतवे जारी कर रहे हैं, मदरसों से बच्चों को दिग्भ्रमित कर रहे हैं, मुस्लिम समाज को दिग्भ्रमित कर रहे हैं। आज अगर ढाई लाख की योजना मकान बनाने के लिए किसी को दी जा रही है केंद्र सरकार की तरफ से, वो ना हिंदू देखा जाता ना मुस्लिम देखा जाता, ना सिख ना ईसाई, हर गरीब को वह सुविधा दी जाती है। लेकिन मुस्लिम मुफ्ती जिस प्रकार के यहाँ भी पैदा हो रहे हैं देवभूमि में, वह बहुत दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है।
तो जैसा कि इन्होंने बताया कि कहीं ना कहीं शायद हिंदुत्व को सपोर्ट जो है भाजपा कर रही है, तो कहीं ना कहीं उनकी सरकार आनी चाहिए, वरना अगर किसी और की सरकार आती है तो शायद कोई जो बाकी समाज के लोग हैं वो नए देश की मांग करेंगे। तो अब हम और लोगों से जानते हैं कि इस मुद्दे को लेकर उनकी क्या राय है, क्या है हिंदुत्व मुद्दा और क्या एक अहम मुद्दा बन सकता है 2022 विधानसभा चुनाव को लेकर। 2022 विधानसभा चुनाव में सबसे अहम मुद्दा आपके लिए क्या होने वाला है, जो चुनावी मुद्दा बनेगा आपकी बात?
मेरे लिए अहम मुद्दा ये हुआ कि जो विधायक या जो भी सिटिंग एमएलए है वो अपनी जनता को मतलब अपने दोस्त के साथ मतलब जैसे एज अ फ्रेंड लेते हैं वैसे लेके चलें। ये नहीं कि सिर्फ चुनाव आते हैं तभी हमें पूछने आए हालचाल, उसके बाद फिर भूल जाएं, जैसे कि अक्सर होता है। अब जैसे चुनाव आने वाले हैं तो अभी सबकी मीटिंग्स, अभी सबका आना जाना शुरू हो जाएगा और ये चार साल में कहाँ थे, हम इनसे पूछना चाहेंगे, है ना। बस।
तो आपके हिसाब से कौन सा अहम मुद्दा होगा जो इस वक्त सरकार को करना चाहिए था और जो नहीं कर पाई है सरकार?
देखो, मुद्दे वाली बात है, व्यापारी तो वैसे ही परेशान है, ठीक है ना। व्यापारी इस वजह से परेशान है, पहले तो स्मार्ट सिटी की उससे परेशान किया गया कि जिस समय कोरोना काल चल रहा था उस समय स्मार्ट सिटी का कार्य उन्होंने कुछ भी नहीं किया। जैसे ही बाजार खुले और लॉकडाउन हटा उसके बाद स्मार्ट सिटी का कार्य शुरू कर दिया गया। तो व्यापारी उस समय भी परेशान था और आज भी परेशान है। जब ये नाम नहीं लूँगा मैं, जो हमारे क्या कहते हैं महापौर जी हैं, जब से यहाँ आए हैं तब से इन्होंने व्यापारियों का बिल्कुल बेड़ा गर्क कर रखा है। पहले तो मतलब स्टैंड वगैरह थोड़े बहुत लग भी जाते थे, थोड़ा बहुत व्यापार चल भी जाता था। जब से मतलब इतनी सख्ती कर दी है स्मार्ट सिटी के नाम पे इन लोगों ने कि मतलब आदमी एक हैंगर तक नहीं टांग सकता। अब जैसे चुनाव आए हैं तो ये सारी चीज़ें भूल गए हैं।
क्यों भूल गए हैं? ताकि हम लोग प्रसन्न हो जाएं और उसके बाद इनको वोट दे दें। उससे पहले, उससे पहले हम लोग इनके साथ नहीं थे, या हम इनकी जनता या हम इनके प्रशासन में नहीं थे।
तो आपको क्या लगता है कि इस बार कौन सी ऐसी सरकार होगी जो आपके इन मुद्दों की बात सुने?
भैया हमारे हिसाब से तो ये होना चाहिए कि जो मतलब जनता का कार्य करे जीतने के बाद भी, ये नहीं कि जीतने के बाद फिर जो है उसके अंदर एटीट्यूड आ जाए या फिर वो पहचानने से या मतलब अगर उसके पास जाएं तो राम राम करने से भी मतलब हमें परहेज करे, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है, हमने देखा भी है, खुद भी महसूस किया है, हमारे साथ हुआ है ना ऐसा। हाँ जी।
आपके क्षेत्रीय विधायक कौन है?
खजानदास जी।
तो वो आए हैं यहाँ पर कभी आपसे?
बहुत कम, बहुत कम।
और किन विकास कार्यों की आप बात कर रहे हैं, वो कितना हुआ है?
विकास कर रहे हैं आप पलटन बाजार में जाके देखें कितना पैसा लगा है, लेकिन आपको लगेगा नहीं कि मतलब जैसे अगर कोई दस रुपये का काम हुआ है, आप वहाँ पे अगर ये कार्य खुद करवाते हैं तो मुश्किल से ये पाँच सात रुपये में हो जाता। दस पंद्रह रुपये खर्च हो चुके हैं, कहाँ से खर्च हुए ये, किसके पैसे थे? जनता के तो पैसे थे, तो मिसयूज़ हुआ ना इसका, मिसयूज़ हुआ ना।
तो जैसा कि इन्होंने बताया कि कहीं ना कहीं ये एक अहम मुद्दा बन सकता है, खासकर चुनाव आते ही जो लोगों के तेवर बदल जाते हैं, विधायकों के तेवर बदल जाते हैं, उन पर कहीं ना कहीं जनता अभी भी परेशान है। लगातार समस्याएं लोगों की कम नहीं हो रही हैं। लगातार जनता चाहती है कि सरकारें उनके पहले विकास की बात करें, जो महंगाई और जो भी निजी मुद्दे हैं उन पर सरकार पहले ध्यान दे। फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।
तो देहरादून से जनता क्या कुछ कह रही है विधानसभा चुनावों को लेकर, ये आपको सुनवाया। चलिए तो फिर बुलेटिन में अब आगे बढ़ते हैं। थराली में पिंडर घाटी के ऊंचाई पर बसे गांव में एक बार फिर से बर्फ देखने को मिली, जबकि निचले क्षेत्रों में हो रही बारिश से क्षेत्र में जबरदस्त ठंड पड़ रही है। ठंड से बचने के लिए लोग घरों में ही दुबके हुए हैं। जरूरी काम होने पर ही लोग अपने घरों से बाहर निकल रहे हैं। इस साल की ठंड के सीजन में लगातार तीसरी बार पिंडर घाटी में बर्फबारी हुई है। इस दौरान पर्यटकों से बात की थराली से हमारे संवाददाता सुरेंद्र धनेत्रा ने। क्या कुछ कहा है लोगों ने, आप भी सुनिए।
अब इस समय पहुंच चुके हैं हम लाटू धाम मंदिर में, जो चमोली जनपद का लास्ट जो मोटर मार्ग का एरिया है, ये वाण गांव है। वाण गांव से यहाँ, यहाँ से रूपकुंड के लिए जो यहाँ से ट्रैक है, पैदल मार्ग यहाँ से जाता है। नंदा विश्व प्रसिद्ध जो नंदा देवी लोग जाता है और राज जात जो जाती है, यहीं से होकर के जाती है। नंदा देवी के जो ये धर्म भाई का माने जाते हैं लाटू धाम, यहाँ पे लाटू देवता ये बहुत ही शक्तिशाली देवता यहाँ पे पूरे देश के अंदर माना, माना जाता है। यहाँ पे कुछ पर्यटक, कुछ स्थानीय लोग भी हैं, ये जो बर्फबारी का आनंद लेने यहाँ आए हैं। तो ये लाटू धाम के मंदिर के बाहर जो गेट है वहाँ पे खड़े हैं। तो मैं हम उन्हीं से जानना चाहेंगे, आप बर्फ बर्फबारी जो का यहाँ पे जो आनंद है आप किस ढंग से ले रहे हैं?
हाँ, हम देवाल से यहाँ पे लाटू धाम आए हैं। हमें पता लगा कि यहाँ पे बर्फ़बारी गिरी है और बर्फ़बारी का आनंद ले रहे हैं। काफ़ी अच्छा लग रहा है और अभी कंटिन्यू बारिश बारिश हो रही है और बर्फ़ भी गिर रही है।
वाह।
और काफ़ी मज़ा आ रहा है और ठीक है, अच्छा है, बहुत बढ़िया है।
हाँ,
ठीक है, ये चीज़ें ठीक है, थैंक यू.
ए, एक साथी और हमारे साथ हैं यहाँ पे, आपसे जानना चाहूँगा कि यहाँ पे जो बर्फबारी का नज़ारा है, जो प्राकृतिक जो सौंदर्य है, पर्यटन पर्यटन ये क्षेत्र है, तो आप आ, क्या कुछ कहना चाहेंगे? देश विदेश के जो पर्यटक हैं, जो घुमक्कड़ लोग हैं, जो प्रकृति के जो शौकीन लोग हैं, उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं माँ के भाई धर्म लाटू देवता के धाम पे हूँ और लाटू देवता के अपने आप में बहुत अनोखी महिमा है। और ये जो ये जो एरिया है, जो क्षेत्र है, ये हमारा पर्यटक दृष्टिकोण से बहुत बढ़िया है। यहाँ से हमारे रूपकुंड हो गया, बहुत सारे ट्रैक यहाँ पे है। और माँ के लिए जो चौदह बरस की जो यात्रा, बड़ी लोक जात यात्रा होती है ऐतिहासिक, वो यहीं से उसका जो रूट है यहीं से है। और हमारे ये, ये थराली विधानसभा में है, यहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं। और आज आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे एक सुंदर सा बर्फ़ का आनंद यहाँ पे ले रहे हैं। और हम भी इसीलिए आए हैं कि भगवान लाटू धाम की नगरी में कि ये अनोखी दृश्य है। आप आइए, देवभूमि के हर स्थान पर्यटन स्थान है, हर जगह पे देवभूमि के जगह ऐसे हैं जहाँ पे कि पर्यटकों को लुभाता है। और हम यही कहेंगे कि आइए हमारे देवधाम में, आइए हमारे विधानसभा थराली में, आइए हमारे भगवान लाटू धाम की नगरी में, आइए माँ नंदा की नगरी में। आप पर्यटकों का स्वागत और हार्दिक अभिनंदन है।
पर्यटक तो आते हैं, लेकिन थराली से यहाँ मंदिर तक पहुँचने में जो देश विदेश के पर्यटक आते हैं वो तमाम तरह के हिचकोले खाते हुए यहाँ पहुँचते हैं। सड़क का पता नहीं चलता है, पचास किलोमीटर की जो सड़क है, सड़क गड्ढों में है या गड्ढों गड्ढे में सड़क है, ये पता नहीं चलता है। अगर यातायात सुगम बना दिया जाए तो भाई साहब मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जो पर्यटक आते हैं, जो प्रकृति प्रेमी होते हैं, जो यहाँ के देवी देवताओं को मानने वाले लोग, वो फिर भी आते हैं हिचकोले खाते हुए, तो क्या आप चाहते हैं कि यहाँ की जो मोटर मार्ग है वो सुगम हो, ताकि यहाँ के तमाम हर रोज़ हर महीने में जो यहाँ पे जो तमाम दुर्घटनाएँ घटती हैं वो ना हो?
यहाँ पे जो लाटू धाम का जो पवित्र मंदिर है, अगर यहाँ पे अच्छी रोड मिल जाए तो पर्यटन का बहुत ज़्यादा आसार है और यहाँ पे जो स्थानीय लोग हैं उनका बहुत ज़्यादा रोज़गार बढ़ेगा और हमारे क्षेत्र का नाम भी आगे आएगा। लोग कुल्लू मनाली जाते हैं, जम्मू कश्मीर जाते हैं, शिमला जाते हैं बर्फ़बारी देखने के लिए, लेकिन हमारे थराली विधानसभा में सबसे नज़दीक का हमारा ये जो धाम है, यहाँ पे दिसंबर जनवरी के टाइम पे, फरवरी के टाइम पे, मार्च के टाइम पे बहुत सारा बर्फ़बारी होती है और जो कि अलौकिक है। यहाँ के जो परिदृश्य में बहुत ही अलौकिक है और यह जो हमारा लाटू धाम है, पवित्र लाटू धाम है, वो एक अलग सौंदर्य से परिपूर्ण है। और यहाँ पर यहाँ पर जो रोड की अगर मुख्य बात बोली जाए तो अगर रोड सुगम होगी, रोड अगर बढ़िया होगी तो यहाँ पे पर्यटन और बढ़ेगा, जिससे कि आने वाले समय में यहाँ के लोगों को रोज़गार के लिए बाहर नहीं जाना पड़ेगा। और पर्यटन के क्षेत्र में काफ़ी इजाफा होगा और लोगों की, स्थानीय लोगों का रोज़गार बढ़ेगा, पूरे क्षेत्र का कर्णप्रयाग से लेकर यहाँ तक गाड़ी वालों का रोज़गार बढ़ेगा, हमारे जो टैक्सी में चलाते हैं उनका रोज़गार बढ़ेगा और स्थानीय लोगों का रोज़गार बढ़ेगा, जिससे कि ये काफ़ी सफल कारगर हो सकता है। अगर एक सुगम यहाँ पर जो रोड है वो अगर सुगम हो जाती है, बढ़िया बन जाती है, तो पर्यटन पर्यटक बहुत ज़्यादा आएंगे।
<coughs> बिल्कुल वही बात हम बार बार कह रहे हैं कि यहाँ तक जो आने के लिए 50 से 55 किलोमीटर की जो जो मोटर मार्ग है, वो मोटर मार्ग सालों सालों से बिल्कुल उबड़ खाबड़ बनी हुई है। यहाँ पे जो बारह वर्ष में जो हिमालय जो महाकुंभ नंदा देवी राजजात होती है, उसका आयोजन होता है, उस समय इस सड़क का थराली से लेकर के वाण तक डामरीकरण तो कर दिया जाता है, लेकिन उसके चौदह सालों के बीच का जो वर्ष होते हैं, उन वर्षों के दौरान तो सड़क पर तमाम गड्ढे होते हैं। और News World India ने लगातार इस पर कवरेज की है, लगातार इस पर जो दुर्घटनाएं होती हैं उसकी खबरें दिखाई हैं। तो यहाँ के जो जो लोग, स्थानीय लोग थे, जो जो पर्यटक थे, उनसे भी हमने बातचीत की और सभी ने ये ये माना कि जो ये सड़क है यातायात के लिए सुगम नहीं है और बड़ी विकट समस्याओं से लेकर के जो हालांकि जो प्रकृति प्रेमी है, जो उच्च हिमालयी क्षेत्रों का भ्रमण करने वाले जो प्रेमी हैं, वो यहाँ पे किसी न किसी तरह से पहुँचते रहते हैं साल भर। लेकिन जो स्थानीय स्तर के लोग हैं उन लोगों के लिए चाहे बीमारी की अवस्था में हो, चाहे किसी भी किसी भी अवस्था में हो, तो यातायात करने के लिए बहुत सी सारी दिक्कतें होती हैं। तो बने न्यूज़ वर्ल्ड के लिए इस समय वर्तमान में वाण लाटू धाम मंदिर से थराली विधानसभा से सुरेंद्र नाथ की रिपोर्ट News World India के लिए।
वहीं पौड़ी विधानसभा सीट पर एक बार फिर से कांग्रेस ने अपने पूर्व प्रत्याशी नवल किशोर पर ही दोबारा से भरोसा जताकर उन्हें चुनावी रण में उतारा है। कांग्रेस प्रत्याशी नवल का मानना है कि इस बार वो बीजेपी को बैकफुट में लाकर चुनावी जीत निश्चित तौर पर हासिल करेंगे। कांग्रेस प्रत्याशी नवल का कहना है कि बीजेपी सरकार की नाकामियों का फायदा भी उन्हें इस बार जीत हासिल करने में मददगार साबित होगा। नवल का कहना है कि पार्टी की तरफ से उन पर जताए गए भरोसे पर वो खरा उतरेंगे। नवल का साथ ही ये भी कहना है कि वो साल 2017 के विधानसभा चुनाव में भले ही कुछ वोट से मात खा गए, लेकिन इस बार पौड़ी विधानसभा में जिस तरह बीजेपी का खराब परफॉर्मेंस रहा है उसका सीधा फायदा कांग्रेस को मिलेगा।
पौड़ी विधानसभा की जो दुर्दशा इन पाँच सालों में हुई है, मंडल मुख्यालय की जो दुर्दशा इन पाँच सालों में हुई है, इससे पूर्व कभी भी इतनी दुर्दशा पौड़ी विधानसभा की मंडल मुख्यालय पौड़ी की नहीं हुई है और इसकी जिम्मेवार भारतीय जनता पार्टी की राज्य सरकार है। निश्चित रूप से जिनको भारतीय जिन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी को बड़ी आशा और विश्वास के साथ में वोट दिया था, वो सब लोग जो युवा साथी हैं, जो व्यापारी वर्ग है, जो कर्मचारी वर्ग है, जो महिला वर्ग है, तो हर वर्ग इस सरकार से परेशान है और 2022 में जनता ने मन बना लिया है कि उत्तराखंड में कांग्रेस की सरकार बनानी है।
वहीं काशीपुर में बीजेपी में असंतोष थमने का नाम नहीं ले रहा। बीते दिनों काशीपुर बीजेपी प्रत्याशी को लेकर जो बगावत सामने आई थी उसको ज्यादा गंभीरता से न लेकर और नजरअंदाज करते हुए बीजेपी से चार बार से काशीपुर विधायक हरभजन सिंह चीमा ने कहा है कि सब झूठ का पुलिंदा है, कहीं कोई जनसमूह नाराजगी नहीं, सिर्फ दो लोग हैं, उनको जल्द मना लिया जाएगा। वहीं इस दौरान उनके बेटे और काशीपुर से बीजेपी प्रत्याशी त्रिलोक सिंह चीमा ने कहा कि असंतोष अभी पार्टियों में नजर आता है, लेकिन यह हमारे परिवार का एक छोटा सा मामला है जिस पर बातचीत कर हल निकाल लिया जाएगा। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। शुक्रिया।